नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Influenza Virus के बारे में, जो कि आरएनए वायरस का एक एग्जाम्पल है। अगर इसके डिटेल डिस्क्रिप्शन में जाएं तो हमें आर्थोमिक्सो वायरसेस के तहत Influenza Virus को पढ़ने को मौका मिलता है। इसमें एक और वायरस का टाइप होता है जिसे हम पैरामिक्सो वायरसेस कहते हैं, उनके बारे में भी यहीं पर हमें डिस्कस करने का मौका मिलेगा। दोनों के बीच में कुछ डिफरेंसेस हैं और आमतौर पर हमने पहले भी डिस्कस कर रखा है कि जो आरएनए वायरसेस हैं वो इवोल्यूशनरी प्रोसेस में पहले आए, उसके बाद डीएनए वायरसेस आते हैं। तो जो आरएनए वायरसेस हैं उनमें म्यूटेशन के चांसेस, रिकॉम्बिनेशन के नए नए पैटर्न देखने को हमें मिलता है। इसी वजह से इसमें एंटीजेनिक शिफ्ट, एंटीजेनिक ड्रिफ्ट जैसी कंडीशंस हम Influenza Viruses के मामले में देखने को पाएंगे। हालांकि जब पैरामिक्सो वायरसेस की बात होगी तो उसमें ये घटनाएं कम होंगी। पैरामिक्सो वायरसेस जो मम्प से रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरसेस के एसोसिएशन से हमें स्टडी करना है, उसमें वायरस की स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होगी। तो आर्थोमिक्सो वायरसेस के कैटेगरी में हमें ज्यादा चेंजेस देखने को मिलेंगे, जबकि पैरामिक्सो वायरसेस के कैटेगरी में हम कम चेंजेस होते हुए देखेंगे। तो Influenza Virus एक्चुअल में आर्थोमिक्सो वायरसेस का एग्जाम्पल है, जबकि पैरामिक्सो वायरसेस में मम्स हैं, मिजल्स हैं, रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरसेस के इन्फेक्शन को हमें अगले कैटेगरी में पढ़ने को मौका मिलता है। देखें पैरामिक्सो वायरसेस, जहां पर ऑर्थोमिक्सो वायरसेस अभी हमें इसी के बारे में पढ़ना है। ये छोटे साइज के होते हैं कंपैरेटिवली अगर बात किया जाए पैरामिक्सो वायरसेस के तुलना में इनकी साइज छोटी होती है। इसमें सेगमेंटेड आरएनए जीनोम पाया जाता है। तो सेगमेंटेड आरएनए जीनोम हमें बोरा के एग्जाम्पल से याद करना है। हमने पहले ही बात कर रखा बुनिया वायरसेस, आर्थोमिक्सो वायरसेस, रियो वायरसेस और एरिना वायरसेस के एग्जाम्पल। बोरा के नाम से जब हमने बात किया था तो सेगमेंटेड वायरसेस का एग्जाम्पल हमने सेगमेंटेड डीएनए रखने वाले या जेनेटिक मटेरियल रखने वाले वायरसेस की जो बात हुई थी, याद है, सेगमेंटेड जेनेटिक मटेरियल बोरा के कोड से हम लोगों ने सबसे पहले लेक्चर में ही डिस्कस किया था। तो उसमें बोरा में ओ जो है वो आर्थोमिक्सो वायरसेस का रिप्रेजेंटेटिव एग्जाम्पल जो आज हमें पढ़ना है वो Influenza Viruses को पढ़ना है। तो देखें सेगमेंटेड आरएनए जीनोम ये एंटीजेनिक वेरिएशन दर्शाने वाले, जबकि मैंने आपको कहा ना पैरामिक्सो वायरसेस थोड़े स्टेबल होते हैं, इसमें सेगमेंटेड नहीं होता है। जब आप मम्स, मिजल्स या रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरसेस के बारे में पढ़ेंगे तो वहां पर सिंगल पीस ऑफ आरएनए आपको देखने को मिलेगा, जबकि यहां पर सेगमेंटेड आरएनए होते हैं जो एट सेगमेंट्स में पाया जाएगा। एग्जाम्पल की बात करें तो आर्थोमिक्सो वायरसेस के तहत हमें Influenza Viruses के बारे में पढ़ना है, जबकि पैरामिक्सो वायरसेस में हमें para influenza, mumps viruses, measles viruses और रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरसेस के एग्जाम्पल के तौर पर हमें पढ़ना है। तो इन्फ्लुएंजा यहाँ पर है, पैरा इन्फ्लुएंजा यहाँ पर है, मम्स, मिजल्स है और रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरसेस के एग्जाम्पल को हमें देखना है। तो ओवरऑल मिक्सो वायरसेस के दोनों कैटेगरीज के बारे में हम लोग देख लिया, इन्फ्लुएंजा और पैरा इन्फ्लुएंजा की पोजीशन कहां पर होती है। अब चलते हैं इस आर्थोमिक्सो वायरसेस को थोड़ा सा डिटेल में देखने की कोशिश करते हैं। Influenza Viruses इसका रिप्रेजेंटेटिव एग्जांपल है। PEDIATRICS का काफी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है जिसमें एनवेलप्ड वायरसेस ये होते हैं जिन्हें जिनके भीतर हेलिकल आरएनए का जेनेटिक मटेरियल पाया जाएगा। ये जेनेटिक मटेरियल आरएनए के फॉर्म में तो होता है, लेकिन सेगमेंटेड आरएनए होता है। अब सवाल यह है enveloped RNA, sorry enveloped virus है जिसमें सेगमेंटेड आरएनए की एट कॉपीज पाई जाती हैं और इसमें आमतौर पर इन जनरल एच स्पाइक और एन स्पाइक जैसे एनवेलप के ऊपर कुछ स्पाइक्स पाए जाते हैं। इनका क्या इंपॉर्टेंस है अभी हम थोड़ी देर में आपके साथ डिस्कस करेंगे। जो एट सेगमेंटेड आरएनए है वो इसकी एक खास पहचान है। सेगमेंटेड जीनोम हमें बुनिया वायरसेस, हमने आपको बताया ऑर्थोमिक्सो जो हाँ अभी हम पढ़ रहे हैं, रियो वायरसेस और एरिना वायरसेस का एग्जाम्पल याद रखना है। ओवरऑल देखा जाए तो इन्फ्लुएंजा वायरसेस के थ्री टाइप्स अवेलेबल हैं, जिसमें type A, type B, type C. Currently type C उतना मुश्किल नहीं कर रही है। जो मेन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है टाइप ए। टाइप ए ही फर्दर और ज़्यादा इलाबोरेटेड फॉर्म में हमें स्टडी करना है। यह मेजर एपिडेमिक और पैंडमिक के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जबकि बी इंटरमीडिएट टाइप का होता है, सी माइल्ड इलनेसेस कॉज कराता है। टाइप ए पर फोकस करेंगे तो ये टाइप ए पैंडेमिक कराता है और अधिकतर जो एपिडेमिक्स होते हैं टाइप ए की वजह से। तो क्यों टाइप ए की वजह से ही होते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। हम देखने की कोशिश करेंगे यहाँ पर किस तरीके से जेनेटिक ड्रिफ्ट और जेनेटिक शिफ्ट जैसी जो कंडीशन वो टाइप ए में बहुत ज़्यादा होती है और इसी वजह से एपिडेमिक्स और पैंडेमिक्स बहुत बड़े लेवल पर इसके इन्वॉल्वमेंट्स देखे गए हैं। टाइप बी का जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो थोड़ा स्टेबल होता है और इस वजह से उतनी मुश्किल नहीं करता है। तो टाइप बी इंटरमीडिएट टाइप्स के एग्जांपल हैं, टाइप सी करंटली सर्कुलेटिंग में नहीं है। तो टाइप ए की वजह से ही सारे एपिडेमिक्स और पैंडेमिक्स की घटनाएं देखने को मिल रही हैं। तो सीवियरिटी वाइज टाइप ए बहुत सीवियर होता है, एक्सट्रीमली हार्मफुल इफेक्ट्स। और ऐसा क्यों होता है टाइप ए के साथ ही, इस पर भी अभी हम डिस्कस करेंगे। टाइप बी की बात करें तो ये कॉमन तो है लेकिन लेस सीवियर है, ज़्यादा हार्मफुल नहीं होता है, नॉन पेंडेमिक एसोसिएशन होता है। तो पेंडेमिक एपिडेमिक जो हम टर्म कह रहे हैं अभी इसको भी देख लें, पीएसएम का पॉइंट है। टाइप सी माइल्ड रेयर या नॉन एपिडेमिक कंडीशंस के लिए रिस्पॉन्सिबल, इसलिए टाइप बी और टाइप सी पर हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। हम जो भी बात करेंगे टाइप ए पर करेंगे। और इसमें जो एपिडेमिक और पैंडेमिक जैसे टर्म्स इस्तेमाल हो रहे हैं उसके बारे में देख लें। एंडेमिक का मतलब ये होता है जब कोई डिजीज किसी खास पार्टिकुलर रीजन या पॉपुलेशन को ही परमानेंटली प्रभावित कर रही हो, लोकलाइज्ड हो, एंडेमिक कहलाती है। एपिडेमिक का मतलब आउटब्रेक होता है जो बहुत सारे लोगों में सेम टाइम में अचानक से प्रभावित करता है। ये स्प्रेड हो सकता है एक या एक से अधिक कम्युनिटीज में। पैंडेमिक का मतलब होता है जब एपिडेमिक स्प्रेड करता है थ्रू आउट वर्ल्ड तो वो पैंडेमिक कहलाता है। यहाँ पर देखा जा सकता है वायरस के स्ट्रक्चर और इसमें टाइप ए के लेवल पर देखें तो इसके सरफेस पर जो स्पाइक्स हैं, जो हिम एग्लूटिनेशन और न्यूरामिनिडेज से रिलेटेड स्पाइक्स, जिसमें हिम एग्लूटिनेशन वाले मामले जो होते हैं, इस पर हम पहले बात किए हुए हैं। वायरस के स्ट्रक्चर पर जो एच स्पाइक होता है हिम एग्लूटिनेशन से रिलेटेड होता है, इसमें ये किसी सरफेस पर चिपकने में मदद करता है। जब कभी भी हम टर्म कहते हैं मिक्सो तो उसका मतलब ये होता है कहीं सरफेस पर जाकर के अटैच्ड होने की टेंडेंसी। तो एच स्पाइक जो इसका होता है वो अटैच्ड होने में मदद करता है। इसके अलावा हिम एग्लूटिनेशन कराने में मदद करता है। इसके कारण थोड़ा सा इसके वायरस के चारों ओर प्रोटेक्शन का एक एनवायरनमेंट तैयार होता है हिम एग्लूटिनेशन की वजह से। जबकि आप समझ सकते हैं ये एक प्रोटेक्शन जब दे देगा तो सेल के भीतर एंटर कर पाना आसान हो जाता है और उसके बाद ये सेल के भीतर जब वायरस गया तो वहां मल्टीप्लाई करता है, अपने नंबर्स बढ़ाता है। नंबर्स जब बढ़ा लेता है तो फिर उसको उस सेल को तोड़ करके बाहर निकलने में एन स्पाइक मदद करता है, याद रखेंगे। तो यहां पर देखें एन जो स्पाइक है, न्यूरामिनिडेज स्पाइक, ये वायरस को सेल के भीतर मल्टीप्लाई करने के बाद निकलने में मदद करता है। वायरस किस तरीके से अंदर एंटर करता है, रेस्पिरेटरी एपिथेलियल सेल्स के भीतर इसके एंटर करने की प्रोसेस को देखें तो ये अपने एच स्पाइक के मदद से अंदर की ओर एंटर करने में सफलता पाता है, एडहेशन करता है। फिर ये एंडोसाइटोसिस के द्वारा आप देखें इसके भीतर एक वेसाइकल्स के भीतर आ गया, अपने आप को सर्वाइव कर ले जाएगा। एंडोसाइटोसिस के द्वारा ये भीतर की ओर आ चुका है। इसके बाद ये अपने आप को अनकोट करता है और जेनेटिक कंटेंट को बाहर निकालने का प्रयास करता है। देखें आप, ये जेनेटिक कंटेंट को बाहर निकालने का प्रयास कर रहा है। इस प्रोसेस को रोकने के लिए ये जेनेटिक कंटेंट को निकाल ना पाए, एंडोसाइटोसिस होने के बाद ये फ्यूज करके देखें आप, ये न्यूक्लियस के पास जाकर के फ्यूज करता है और उसके बाद अपने कंटेंट को बाहर निकालता है। इस प्रोसेस को नहीं होने देने के लिए, अनकोटिंग के लिए, अनकोटिंग को इनहिबिट करने के लिए हमारे पास एमेंटाडिन या रेमेंटाडिन करके ड्रग्स होते हैं जो इसे रोकने का काम करते हैं। तो एमेंटाडिन का रोल आपको पता चल गया। ये अंदर की ओर वायरल आरएनए आता है, फिर ये न्यूक्लियस के भीतर अपने तरीके के प्रोटीन्स बनाने का, अपने जेनेटिक मटेरियल बनाने का काम करता है। देखें ये अपने लिए जरूरी जो कैप्सिड होगा उसको बनाएगा। आप समझ सकते हैं ना, आकर के ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा एपिथेलियल सेल के मैकेनिज्म से जुड़ेगा, आरएनए से फिर डीएनए, डीएनए से फिर असेंबली होगी, फिर जुड़ करके अपने हिसाब के कैप्सिड प्रोटीन तैयार करेगा और अपने जेनेटिक मटेरियल तैयार करेगा, फिर ये असेंबल्ड हो जाएंगे। बात समझ रहे हैं ना, ये असेंबल्ड हो जाएंगे। जो भी जरूरी प्रोटीन्स थे ये वायरल आरएनए डीएनए में बदला, डीएनए में बदलने के बाद अपने हिसाब से प्रोटीन बना रहा है, प्रोटीन की सिंथेसिस शुरू हो गई। इसके अलावा यह अपने हिसाब से आरएनपी पार्टिकल मतलब वही आरएनए बनाना शुरू कर दिया। ये असेंबल्ड हो जाते हैं और असेंबल्ड होने के बाद रिलीज हो जाते हैं। रिलीज होने के लिए न्यूरामिनिडेज का रोल होता है। किसका रोल होता है? न्यूरामिनिडेज का रोल होता है। तो जो इसके सरफेस पर स्पाइक बनते हैं न्यूरामिनिडेज, वो इसे बाहर निकलने में मदद करते हैं, वो इसे बाहर निकलने में मदद करते हैं। तो न्यूरामिनिडेज इनहिबिटर ड्रग्स डिजाइन किए गए, जिसके लेवल पर ओसेल्टामिविर, जैनामिविर, इस तरीके से ड्रग्स का नाम हमारे सामने आता है। तो न्यूरामिनिडेज इनहिबिटर ड्रग्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। इन्फ्लुएंजा के अगेंस्ट आईएपी का रिकमेंडेशन है कि हमें वैक्सीन लगवा लेना चाहिए, लेकिन मिशन इंद्रधनुष में इसके अगेंस्ट जो रिकमेंडेशन तो आईएपी की है, लेकिन मिशन इंद्रधनुष के तहत जो मुफ्त में दिए जाने वाले वैक्सीन्स हैं उसके तहत इन्फ्लुएंजा का वैक्सीन शामिल नहीं किया गया है। तो हम देख सकते हैं इसको पेड तरीके से प्राइवेट क्लिनिक्स में हम इसको लगवा सकते हैं। इससे जुड़ी क्या और क्या खास बातें हैं, कहां पर होता है, वो सारी चीजें तो हमने डिस्कस किया ही। इस पूरी साइकिल को देखा और इसमें टाइप ए हमारे लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो हम एच स्पाइक और एन स्पाइक की बात कर रहे हैं इसकी स्ट्रक्चर लगातार बदलती रहती है। इस वजह से जो हम ड्रग का टारगेट बना रहे हैं वो टारगेट अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाता है। देखें टाइप ए, टाइप ए में ही एच स्पाइक और एन स्पाइक की वेरिएबिलिटी होती रहती है। टाइप बी इंटरमीडिएट टाइप का इसमें होता है, टाइप सी में माइल्ड इलनेस होते हैं। तो जो एंटीजेनिक स्ट्रक्चर है, जो एच स्पाइक और एन स्पाइक है, ये वेरी करती रहती है और इसी वजह से H one N one, H three N two, H five N one जैसी कंडीशन हम कहते रहते हैं। तो ये जो एंटीजेनिक वेरिएबिलिटी होती है इसी की वजह से इन्फ्लुएंजा के टाइप्स बदलते रहते हैं। टाइप ए में ही ये वेरिएबिलिटी होती रहती है। इसके अलावा हम लोगों ने राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के लेवल पर देखा और एम एंटीजन, ये एंटीजन टाइप स्पेसिफिक होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी के चांसेस नहीं होते, जबकि जो एंटीजेनिक स्ट्रक्चर है ये एंटीजन ज़्यादा अपने भीतर बदलाव लाते रहते हैं। जो एंटीजेनिक स्ट्रक्चर सरफेस पर पाए जाते हैं वो काफी बदलाव लाते हैं, ध्यान में रखना है बात। सरफेस पर पाए जाने वाला जो एच स्पाइक है, एन स्पाइक है, वही वेरिएबिलिटी दर्शाता है। जो इंटरनल एंटीजन्स हैं, जो आरएनपी है, एम एंटीजन है, ये स्टेबल बने रहते हैं और इसी वजह से आरएनपी के द्वारा ही हम इसे type A, type B, type C में बदले हैं। फिर टाइप ए के भीतर जो चेंजेस होते हैं वो सरफेस एंटीजन के आधार पर बदलते रहते हैं। और हम लोगों ने डिस्कस कर रखा ना, जो एच स्पाइक है, एन स्पाइक है, इससे रिलेटेड जीन्स में रिकॉम्बिनेशन या पॉइंट म्यूटेशन होते रहने के नाते इसकी स्टेबिलिटी नहीं होती और आरएनए वायरसेस स्टेबल होते भी नहीं है, उनमें म्यूटेशन के ज़्यादा चांसेस होते हैं, उसमें चेंजेस के गुंजाइश मीन्स बहुत ज़्यादा होते हैं और इसी वजह से एच वन एन वन से शुरू होता हुआ ये मामला बहुत सारे लेवल तक आया। तो ध्यान रखना है जो इंटरनल एंटीजन है वो स्टेबल होते हैं, आरएनपी एंटीजन जो हो गए, एम एंटीजन हो गए, वो बहुत स्टेबल होते हैं और इसी वजह से ये टाइप इनके बनाए गए आरएनपी की बेसिस पर। लेकिन जो एक्सटर्नल एंटीजन है, सरफेस एंटीजन है, एच स्पाइक एन स्पाइक वाले जो एंटीजन है वो असॉर्टमेंट करते रहते हैं, रिकॉम्बिनेशन करते रहते हैं, उनके भीतर पॉइंट म्यूटेशन होते रहते हैं और इसके कारण उनमें स्ट्रक्चरल वेरिएशन देखने को मिलते हैं। देखें एच स्पाइक एन स्पाइक जो एक्सटर्नल होता है और आरएनपी ये इंटरनल एंटीजन है, जिसकी वजह से इनके types A B C decide किए गए। तो एक्सटर्नल एंटीजन जिसके द्वारा एच स्पाइक एन स्पाइक की वेरिएबिलिटी देखने को मिलती है। ये एच स्पाइक होते क्या है? हिम एग्लूटिनेशन, एच स्पाइक जो अटैचमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। आपने देखा था शुरुआती दौर में एच स्पाइक ही काम करता है। इसके अलावा ये आरबीसी के लेवल पर इसकी एबिलिटी होती है to attach RBC on its surface, इस वजह से हिम एग्लूटिनेशन होता है। जबकि एन स्पाइक क्या कर रहा था? न्यूरामिनिडेज से रिलेटेड जो स्पाइक्स थे वो डिटैचमेंट जब वायरस निकल रहा था तो उस समय मदद करते हैं। दोनों को ही हमने देखा और एन स्पाइक को टारगेट कर न्यूरामिनिडेज इनहिबिटर को टारगेट रखते हुए हमने ड्रग बनाने का प्रयास किया। न्यूरामिनिडेज से रिलेटेड जो स्पाइक है ये डिस्ट्रॉय करते हैं सेल की बाउंड्री को और उसके द्वारा डिटैचमेंट पॉसिबल हो पाता है। तो इन्फ्लुएंजा वायरसेस किस फैमिली को बिलोंग करते हैं? ऑर्थोमिक्सो वायरसेस को। पैरामिक्सो वायरसेस में हमें किसके बारे में पढ़ना है? मम्स के बारे में पढ़ना है, मिजल्स के बारे में पढ़ना है और आरएसवी के बारे में पढ़ना है। बुनिया वायरसेस, बुनिया वायरिडी में हम आर्थ्रोपोड बॉर्न वायरसेस के बारे में, तो उसमें कुछ एंडेमिक रीजन में पाए जाने वाले फीवर से एसोसिएटेड वायरसेस के बारे में हम पढ़ेंगे। टोगा वायरसेस ये भी वेक्टर बॉर्न इन्फेक्शन से रिलेटेड होते हैं। ऑर्थोमिक्सो में हमने अभी आपसे कहा इन्फ्लुएंजा का एसोसिएशन। एच स्पाइक जो सरफेस एंटीजन के तौर पर देखा जाता है, ये हाईली एंटीजेनिक होता है और इसमें एंटीजेनिक वेरिएशंस ज्यादा देखने को मिलते हैं और इसी की वजह से एपिडेमिक्स होते हैं। तो देख लें ये जो एच स्पाइक एन स्पाइक में वेरिएशन कैसे होते हैं और उनके वेरिएशन का कितना बड़ा चेंजेस हो सकता है। तो एंटीजेनिक वेरिएशंस जो होते हैं वो शिफ्ट हो सकता है या ड्रिफ्ट हो सकता है। शिफ्ट हुआ, शिफ्ट होने का मतलब पूरा का पूरा शिफ्ट हो गया। पूरा का पूरा जो शिफ्ट होता है वो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की वजह से होता है। जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, पूरा का पूरा नया कॉम्बिनेशन तैयार होता है, इस वजह से पूरा का पूरा मामला ही शिफ्ट हो जाता है। इस वजह से पूरा का पूरा जब मामला चेंज हो जाएगा, पूरा का पूरा वायरस ही चेंज हो जाएगा, तो इसका मतलब दुनिया में एक नए तरीके का वायरस आएगा जो कि पैंडेमिक करा सकता है। जबकि छोटे छोटे अगर चेंजेस हो रहे हैं, छोटे छोटे चेंजेस होंगे तो बॉडी की इम्यूनिटी भी उसको पहचान करती जाएगी। क्यों? क्योंकि थोड़ा थोड़ा चेंजेस हो रहा है तो बॉडी की इम्यूनिटी भी उसको पहचानती जा रही है। इस वजह से जो जेनेटिक ड्रिफ्ट होते हैं, ड्रिफ्ट मीन स्लो चेंजेस, तो इसके कारण पीरियोडिक एपिडेमिक्स होते हैं। तो पीरियोडिक एपिडेमिक्स मतलब आप समझ सकते हैं ना कि बड़े रीजन को तो प्रभावित करते हैं, ग्लोबल इसका वेरिएशन नहीं होता। तो जो ड्रिफ्ट होते हैं वो स्लो चेंजेस होते हैं और किसी खास पर्टिकुलर रीजन तक ही प्रभावित करते हैं, इतना बड़ा वायरस में बदलाव नहीं आता। और ध्यान रहे जो ड्रिफ्ट है वो म्यूटेशन की वजह से होता है, पॉइंट म्यूटेशन होता है, छोटे से म्यूटेशन होते हैं, म्यूटेशन भी नहीं, पॉइंट म्यूटेशन की वजह से ड्रिफ्ट, छोटा सा एक पॉइंट पे म्यूटेशन हुआ, इस वजह से ड्रिफ्ट हो गया, थोड़ा सा चेंज हो गया। तो इसके कारण जब भी इस तरीके के ड्रिफ्ट होते हैं एपिडेमिक चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। जबकि बड़े लेवल पर जब होगा तो नए सिरे से नए कॉम्बिनेशन तैयार होते हैं, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है जो बड़े चेंजेस लाता है, जिसके कारण पूरा पूरा वायरस का पूरा पूरा कंटेंट ही शिफ्ट हो जाएगा। इसी वजह से जेनेटिक शिफ्टिंग होती है जो दुनिया में नए तरीके के वायरसेस को लेकर के आती है। तो एंटीजेनिक शिफ्ट, ये बड़े एंटीजेनिक चेंजेस होते हैं और ये अचानक से होते हैं, नए तरीके के नए कॉम्बिनेशन तैयार होते हैं। एम्स में ये पूछा गया पॉइंट है, पीएसएम में हम पढ़ते हैं, ये हर 10 से 15 सालों में एक बार होता है इन्फ्लुएंजा वायरसेस में। इसके कारण पैंडेमिक वर्ल्ड लेवल पर चेंजेस होते हैं। जबकि एंटीजेनिक ड्रिफ्ट ये माइनर एंटीजेनिक चेंजेस होते हैं, धीरे धीरे ये जेनेटिक पॉइंट म्यूटेशन की वजह से होता है। पॉइंट, किसी छोटे से पॉइंट पर म्यूटेशन हुआ, इसकी वजह से वायरस बदलेगा तो, लेकिन पूरी दुनिया में नए तरीके का वायरस नहीं है, यानी हमारी इम्यूनिटी को थोड़ा मुश्किल तो होगा इसको पहचानने में। इसी वजह से पीरियोडिक एपिडेमिक एक लोकल मीन्स आप समझ सकते हैं बड़े रीजन में इन्फ्लुएंजा के नए नए अटैक होंगे, यह पक्की बात है, होता तो है क्योंकि चेंजेस हुआ है, लेकिन पॉइंट म्यूटेशन हुआ इसलिए उतनी दिक्कत की बात नहीं होती। ये टाइप ए के मामलों में हर 2 से 3 सालों में होता है, टाइप बी के मामलों में हर 4 टू 7 ईयर्स पर इस तरह के मामले देखने को मिलते हैं।
तो false about antigenic drift, it causes pandemic. तो क्या ये पैंडेमिक कॉज करता है एंटीजेनिक ड्रिफ्ट? नहीं। ड्रिफ्ट से पीरियोडिक एपिडेमिक्स होते हैं। क्या ये म्यूटेशन के द्वारा होता है? यस, ये पॉइंट म्यूटेशन के द्वारा होता है। क्या ये ज्यादा फ्रिक्वेंटली होता है? बिल्कुल। ये टाइप ए के मामलों में दो से तीन सालों में होता है, टाइप बी के मामलों में फोर टू सेवन ईयर्स पर होता है। ये क्या प्रीवियस एंटीबॉडीज से अफेक्टेड होते हैं? बिल्कुल होते हैं, क्योंकि छोटे छोटे चेंजेस हैं, इसलिए इसमें एंटीबॉडीज इसे पहचान ले जाती है, इतना बड़ा चेंजेस नहीं होता, इसलिए एंटीबॉडीज इसके अगेंस्ट काम कर जाती हैं। लेकिन अगर एंटीजेनिक शिफ्ट होता है तो बॉडी के एंटीबॉडीज जो प्रीवियस बने हुए एंटीबॉडीज होते हैं वो भी पहचान नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि पूरा पूरा नया वायरस आता है, शिफ्ट में पूरा का पूरा सिनेरियो ही बदलाव हुआ होता है। इस तरीके से हम अनुमान लगा सकते हैं। देखें इन्फ्लुएंजा में इस तरीके के चेंजेस और इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है, 18 टू 72 आवर्स। बहुत जल्दी ही इसके इन्फेक्शन का असर देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं छींक आई नहीं कि अगले एक दिन के भीतर ही हमें इसके इन्फेक्शन हो ही जाते हैं। इसके कितने टाइप्स हैं? Type A, type B, type C. ये किसके आधार पर है? इंटरनल एंटीजन के आधार पर, आरएनपी और एम एंटीजन के आधार पर टाइप है। टाइप ए में further H one N one, H three N two वाले जो मामले हैं वो इस ए के एक्सटर्नल एंटीजन में होने वाले चेंजेस की वजह से। ये fever, cough, rhinorrhoea, fatigue, headache, कुछ मामलों में राइनोरिया और ज़्यादा सीवियरिटी के साथ निमोनिया भी करा सकता है। हेडेक का मामला कई बार इंसेफेलाइटिस के साथ एसोसिएटेड हो सकता है। तो इन्फ्लुएंजा में सीवियरिटी है लेकिन उतनी ज़्यादा सीवियरिटी नहीं है। फीवर, कफ, मलेज, राइनोरिया के साथ आमतौर पर प्रेजेंटेशन होता है। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन इसमें कोई सब क्लिनिकल केसेस ही होते हैं। और हमने आपसे कहा ना कि कुछ समय में, कुछ समय के बाद इसकी पीरियोडिक एपिडेमिक्स देखने को मिलती है, इसलिए इसमें साइक्लिकल ट्रेंड्स हमें देखने को मिलता है। नीट में ये सारे पूछे गए पॉइंट्स हैं। ये पीएसएम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमने आपको बताया ना टाइप ए यही एपिडेमिक और पेंडेमिक के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। टाइप बी ये केवल एपिडेमिक कराता है जो हर चार से सात साल में होता है। जो टाइप ए के द्वारा एपिडेमिक अगर होगा तो दो से तीन सालों में, पेंडेमिक होता है तो दस से पंद्रह सालों में होता है। ये बड़े लेवल के एंटीजेनिक शिफ्ट की वजह से होता है। नीट में ये सारे पॉइंट पूछे गए हैं, ध्यान रहे। टाइप सी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। टाइप ए और टाइप बी में एंटीजेनिक ड्रिफ्ट होता रहता है और इसी वजह से इनके पीरियोडिक एपिडेमिक्स देखने को मिलते हैं। टाइप ए में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन भी पॉसिबल होता है जिसके कारण पेंडेमिक्स देखने को मिलते हैं। देखते हैं एम्स का एक पूछा गया question. A 70 year old lady refused to take influenza vaccine and developed influenza. She died due to pneumonia one week after influenza infection. Which is the most common cause of acute post influenza pneumonia? तो ये एक इंफॉर्मेशन बेस्ड मामले होते हैं। एक्चुअल में क्या होता है कि जब वायरल इन्फेक्शन होता है तो उसके बाद पोस्ट इन्फ्लुएंजा निमोनिया के बाद उसमें वायरल के बाद बैक्टीरियल वहां पर इन्वॉल्वमेंट होता है और आमतौर पर स्टेफाइलोकोकस का मामले वहां पर देखने को मिलते हैं। तो ये इंफॉर्मेशन बेस्ड क्वेश्चन है जिस वजह से हमने इसको शामिल किया। हमें पता है अलग अलग लेवल पर जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की वजह से वायरसेस में नाम रखे गए, जिसमें एच थ्री एन टू सबसे कॉमन टाइप का इन्फ्लुएंजा वायरसेस है, H one N one swine flu इसे कहा जाता है, H five N one avian flu होता है, और चाइना में टू थाउजेंड थर्टीन में जो था वो एच सेवन एन नाइन था। तो ये देखा जा सकता है, मोस्ट कॉमन अगर पूछा जाए तो H three N two most common type है। इन्फ्लुएंजा चूंकि आरएनए वायरसेस की वजह से होता है तो आरटीपीसीआर के द्वारा हम इसके बारे में पता कर सकते हैं, कुछ वैसे ही जैसे हम कोरोना के इन्फेक्शन के मामलों में पता करते हैं आरटीपीसीआर। चाहे तो कोरोना में आरएनए वायरस होता है तो हम क्या देखते हैं, सारी चीजें खुद से रिकॉल कर सकते हैं। हम एंटीजन को चेक करने के लिए आपने देखा होगा बहुत सारे फास्ट किट आ रहे हैं, तो वैसे ही हम यहाँ पर एंटीजन की भी पहचान करने के तरीके अपना सकते हैं। देखें यहाँ पर डायरेक्टली हम एंटीजन की पहचान कर लें इम्यूनोफ्लोरेसेंस के द्वारा, ये बहुत सेंसिटिव मेथड होता है। एलाइजा टेक्निक का इस्तेमाल करके हम इस तरीके से इसको कर सकते हैं। बाय कल्चर अगर चाहें तो वायरस को कल्चर कर सकते हैं amniotic cavity of egg. Type C इस तरीके का नहीं करने देगा, लेकिन टाइप ए और बी को amniotic cavity of fertilised egg में कल्चर करने पर वायरस मिल जाएगा, साइटोपैथिक इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन वायरस को कल्टीवेट करने के बजाय हम आरटीपीसीआर ज़्यादा अच्छा मान लेंगे। इसके अलावा एंटीबॉडीज़ का डिटेक्शन करना चाहें तो हम हिम एग्लूटिनेशन इनहिबिशन टेस्ट करा करके इस तरीके के मामलों को पता कर सकते हैं। ये क्या होता है, ये जनरल बैक्टीरियोलॉजी में हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है। तो ट्रीटमेंट हमारे पास क्या है, अनकोटिंग इनहिबिटर ड्रग्स हम दे सकते हैं, जैसे एमेंटाडिन, रेमेंटाडिन। अभी हमने देखा था ना, अनकोट नहीं होने दे रहे थे। इसके अलावा जब पैंडमिक होते, बहुत बड़े मामले होते, तो वायरस को निकलने से रोकने के लिए जो न्यूरामिनिडेज इनहिबिटर ड्रग्स भी अच्छे काम करते हैं, ओसेल्टामाविर या जेनामाविर या पेरामाविर करके ड्रग्स होते हैं। तो oseltamivir 750 M G B D dose five days के लिए देते हैं। ये प्रिवेंशन के मामलों में सिंगल दिया जाता है। अगर सिम्टोमेटिक पेशेंट है तो फिर ओसेल्टामाविर और जेनामाविर दोनों ड्रग्स मिला करके दिया जाता है। जेनामाविर ये जो ड्रग है इसे इंट्रा नेजल नेजल रूट से दिया जाता है, स्प्रे के द्वारा दिया जाता है। क्वेश्चन पूछा गया है एमेंटाडिन कैसे काम करता है, क्या ये एच ए को, हिम एग्लूटिनेशन को ब्लॉक करता है? नहीं। क्या ये आर एन पी को ब्लॉक करता है? नहीं। क्या ये न्यूरामिनिडेज को ब्लॉक करता है? नहीं। ये एम टू प्रोटीन को, वायरल एम टू प्रोटीन को ब्लॉक करता है। तो आप देखें ये जो एम टू इनहिबिटर या फिर अनकोटिंग इनहिबिटर्स के कैटेगरीज में एमेंटाडिन को रखा गया है। Influenza Virus क्या करता है, पहले अनकोट होता है, फिर न्यूक्लियस के भीतर जाता है, न्यूक्लियस से भीतर से जाने के बाद फिर ये बाहर की ओर निकलता है। तो अनकोट होने के समय एम टू इनहिबिटर ड्रग्स या फिर अनकोटिंग इनहिबिटर ड्रग्स का रोल होता है। जब ये बाहर निकलने का प्रयास कर रहा होता है तो यहाँ पर न्यूरामिनिडेज इनहिबिटर ड्रग्स का रोल होता है। तो ड्रग्स हमारे पास दो ही जो सबसे फेमस हैं वो दो इस तरीके से डिवाइड की गई हैं, दो बड़े क्लासेस हैं, बाकी और भी तरीके हैं यहाँ पर, लेकिन अनकोटिंग इनहिबिटर्स जो वायरल अनकोटिंग को और उसके रिप्लिकेशन को इनहिबिट करता है उसमें एमेंटाडिन, रेमेंटाडिन शामिल की गई है। ये ड्रग्स एंटी पार्किंसंस प्रॉपर्टी भी रखती हैं क्योंकि ये डोपामिन की फैसिलिटेटरी एक्शन भी रखती हैं।
जबकि न्यूरामिनिडेज इनहिबिटर जो ड्रग्स हैं उसमें ओसेल्टामाविर, जैनामाविर और पैरामिविर करके ड्रग्स हैं। ये ड्रग्स जो जैनामिविर है ये इनहेलेशनल रूट से दी जाती है, इंट्रानेजलरी, जबकि पेरेंटल रूट से पैरामिविर ड्रग दी जाती है, पी फॉर पेरेंटल। ये ड्रग ऑफ चॉइस हैं H five N one bird flu के लिए, H one N one swine flu के लिए। एक नया ड्रग आया है लेलिनामिविर, ये इनहेलेशनल रूट से इसको भी दिया जा रहा है। बात करें वैक्सीन्स की तो इन्फ्लुएंजा के मामलों में किल्ड वैक्सीन मोस्ट कॉमनली इस्तेमाल किया जा रहा है। नीट में पूछा गया क्वेश्चन है, ये सबक्यूटेनियसली दिया जाता है, इसे एलेंटोइक कैविटी में ग्रो करा करके प्रिपेयर किया जाता है। लाइव वैक्सीन जो होते हैं वो टेम्परेचर सेंसिटिव होते हैं, टेम्परेचर सेंसिटिव म्यूटेंट्स का इस्तेमाल करके बनाए जाते हैं और इसे इंट्रानेजनली, इंट्रानेजल स्प्रे के द्वारा दिया जाता है। नीट में पूछा गया question true about influenza vaccine, तो live vaccine used most commonly नहीं, यहाँ पर हम किल्ड वैक्सीन का इस्तेमाल सबसे ज्यादा करते हैं। Live vaccine given by nasal drop, ठीक बात है, इसे इंट्रानेजल रूट से दिया जाता है। देखिए आप, लाइव वैक्सीन इंट्रानेजल स्प्रे के द्वारा। Killed vaccine given by intramuscular in deltoid नहीं, इसे सबक्यूटेनियस रूट से देते हैं, किल्ड वैक्सीन सबक्यूटेनियस रूट से, तो यह बात भी गलत साबित। बी ऑप्शन हमारा सही है, जो नेजल ड्रॉप्स के रूप में लाइव वैक्सीन दी जाती है, याद रखेंगे इसे। एक बात यह भी याद रखना है, आईएपी के शेड्यूल में इन्फ्लुएंजा वैक्सीन शामिल किया गया है, लेकिन इसे नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में शामिल नहीं किया गया। तो PEDIATRICS का ये पॉइंट है, कौन कौन से ऐसे वैक्सीन्स हैं जो आईएपी ने रेकमेंड तो किया है लेकिन इंद्रधनुष, मिशन इंद्रधनुष का या नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल का हिस्सा नहीं है। तो इसमें एमसीएच टीबी इनहिबिटेड, तो एमसीएच करने के दौरान जो लोग एमसीएच कर लेते, इतनी बड़ी पढ़ाई कर लेते, वो टीवी नहीं देख पाते। तो एम मतलब एमएमआर, सी मतलब कॉलेरा, एच का मतलब HPV, T for typhoid, V for varicella और इनहिबिटेड मतलब इन्फ्लुएंजा। तो एम फॉर एमएमआर जो मेनिंगोकोकल मामले और एमएमआर से रिलेटेड जो वैक्सीन है, मेनिंगोकोकल जो वैक्सीन है, कॉलेरा के वैक्सीन ये हम चाहें तो लगवा सकते हैं बच्चे को, लेकिन मिशन इंद्रधनुष में ये शामिल नहीं है, इसलिए पैसे देने पड़ेंगे। एचपीवी के जो वैक्सीन है वो भी पेड होते हैं, रिकमेंडेड हैं, लेकिन मिशन इंद्रधनुष में शामिल नहीं है। टाइफाइड के वैक्सीन ये भी लगवा सकते हैं, वेरिसेला के वैक्सीन लगवा सकते हैं, इन्फ्लुएंजा के वैक्सीन लगवाए जा सकते हैं, सारे मिशन इंद्रधनुष का हिस्सा नहीं है, इसे पेड लगवाना पड़ता है। तो हेपेटाइटिस ए की वैक्सीन भी इसमें शामिल किए गए हैं। यहाँ एच का मतलब एचपीवी और हेपेटाइटिस ए दोनों ही शामिल हैं। तो हेपेटाइटिस ए का जो वैक्सीन है ये इनएक्टिवेटेड हेपेटाइटिस ए के वैक्सीन बनाए गए हैं जो दो डोजेज में इंडिया में दिए जाते हैं। हालांकि लाइव अगर हेपेटाइटिस ए के वैक्सीन होते तो उसमें एक ही डोज देना पड़ता है, लेकिन इंडिया में हेपेटाइटिस ए के वैक्सीन छोटे बच्चों में देना चाहिए क्योंकि इसके इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आगे हम हेपेटाइटिस में डिस्कस करेंगे। थोड़ी सी बात इसलिए करना है एक्स्ट्रा क्योंकि हमें पता है इन्फ्लुएंजा के साथ और कौन कौन से वैक्सीन है जो इंडिया में आईएपी के रिकमेंडेशन में है। PEDIATRICS का ये पॉइंट है, तो इंडिया में 12 मंथ्स के बाद के बच्चों में ये दिया जाता है और पहला अगर 12 मंथ पर दिया तो दूसरा 18 मंथ पर दो डोजेस दिए जाते हैं। इनएक्टिवेटेड हेपेटाइटिस ए वैक्सीन जो दिए जाते हैं वो 6 मंथ के अपार्ट पे दिए जाते हैं। अगर हेपेटाइटिस ए के मामलों में इम्यूनिटी डेवलप हुई या नहीं, इसको कैसे चेक करते हैं? आईजीजी के लेवल को चेक करके पता किया जाता है। आमतौर पर 10 ईयर्स के बाद इस वैक्सीन को देने का कोई रोल नहीं होता, तब तक खुद से ही इम्यूनाइज्ड हो जाते हैं बच्चे, क्योंकि आपको पता है फीको ओरल रूट से हेपेटाइटिस ए के इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं और खुद से अगर इन्फेक्शन अगर हो गया तो 10 साल तक होते होते 50% बच्चे खुद से इसको इम्यूनिटी पा लेते हैं। तो इसीलिए अगर 1 ईयर के आसपास का मामला तो 1 ईयर से अगर हमने दिया पहला डोज तो 1.5 ईयर पर 6 मंथ के बाद दूसरा डोज देकर के कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि इनएक्टिवेटेड वैक्सीन देते हैं। लाइव वैक्सीन होता तो एक ही डोज, लेकिन इंडिया में लाइव वैक्सीन रिकमेंडेड नहीं है आईपी के द्वारा। यहाँ पर इंडिया में इनएक्टिवेटेड वैक्सीन दिया जाता है। तो देखें इसमें मान लीजिए समय पर नहीं दे पाए गार्जियन, तो 7 ईयर 8 ईयर पर उन्हें पता चला कि हेपेटाइटिस ए का वैक्सीन पेड है, दिया जा सकता है, तो वो आते हैं डॉक्टर के पास मिलते हैं। तो अगर 10 साल से पहले पहले आए तो वही सारी चीजें हैं, दो डोजेज हम कहेंगे 6 मंथ अपार्ट लेने के लिए, क्योंकि इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है। लाइव होता तो सिंगल, लेकिन इंडिया में इनएक्टिवेटेड वैक्सीन ही रिकमेंड की जाती है। 10 साल से ज्यादा उम्र के बच्चे के लिए अगर कोई गार्जियन आते हैं तो स्क्रीनिंग करने की जरूरत होती है, क्योंकि आइडियली 10 साल तक करीब 50% बच्चे सीरो पॉजिटिव हो जाते हैं। उनमें आईजीजी का लेवल जो हमारा क्रिटिकल लेवल होता है उससे कहीं राइज किया हुआ 50% बच्चों में मिल जाता है, यानी 50% बच्चों में इसके इन्फेक्शन होकर के ठीक भी हो जाते हैं। इसलिए 10 साल के बाद वैक्सीनेशन से पहले स्क्रीनिंग करना चाहिए, हेपेटाइटिस ए के अगेंस्ट एंटीबॉडीज बने हैं या नहीं बने। इसके अलावा वैरिसेला वैक्सीन जो कि live attenuated V Z V, V Z V varicella zoster vaccine है, जिसे हम ओका स्ट्रेन से प्राप्त करते हैं। यह वैक्सीनेशन ह्यूमरल और सेलुलर दोनों तरीके की इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। इसे सबक्यूटेनियसली दिया जाता है। ये लायोफिलाइज्ड वैक्सीन है, तो इसीलिए इसको बनाते हैं और उसके बाद रिकंस्टिट्यूशन, रिकंस्टिट्यूशन, रिकंस्टिट्यूशन के 30 मिनट के भीतर ही इसको इस्तेमाल कर लेते हैं। इसको लाइट से बचाना चाहिए। कौन है? वेरिसेला वैक्सीन। कौन सा स्ट्रेन इस्तेमाल करते हैं? ओका स्ट्रेन, याद रहेगा। इसके दो डोजेज होते हैं और यहाँ पर जो डिफरेंस होता है वो 3 मंथ्स का होता है वेरिसेला वैक्सीन के मामले में। तो यहाँ पर 15 मंथ पर अगर एक दिया तो दूसरा 18 मंथ से लेकर 24 मंथ के बीच, मींस पहला डोज 15 पर लिया तो 3 मंथ अपार्ट आप दे ही सकते हैं, इसको 18 मंथ पर दे सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following vaccine not routinely recommended in 12 year old child. तो वेरिसेला, ठीक है, यहाँ पर हेपेटाइटिस ए, अब हेपेटाइटिस ए अगर है तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर यह रूटीनली रिकमेंडेड नहीं होगा 12 ईयर चाइल्ड में। इन्फ्लुएंजा तो चूंकि लगातार अपने ये वायरस चेंजेस अपने शेप में करते रहते हैं, एंटीजेनिक ड्रिफ्ट का रिस्क होता है, इसीलिए हर साल इसका रिकमेंडेशन है कि एंटीजेनिक ड्रिफ्ट होने की वजह से नए वैक्सीन को हर बार लगाते रहना चाहिए, नए फॉर्म आते रहते हैं इसके। ये रिकमेंडेड होता है उन पेशेंट्स में जिनमें प्रोलॉन्ग सैलिसिलेट थेरेपी चल रही हो, जो कावासाकी डिजीज और रूमेटॉइड आर्थराइटिस के मामलों में चल रहा हो तो उसमें इन्फ्लुएंजा वैक्सीन ले लेना चाहिए। फिर आ गया टाइफाइड के मामले, तो ये भी दिए जा सकते हैं। ये 18 ईयर्स तक दिया जा सकता है। तो 12 ईयर के मामलों में ये रिकमेंडेशन इसलिए नहीं क्योंकि 10 ईयर तक ही दिया जाता है। 10 ईयर से बाद अगर है तो हमें हेपेटाइटिस ए के मामलों में वैक्सीनेशन से पहले स्क्रीनिंग करने की ज़रूरत होती है। ये बात हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है। फिर बात करेंगे टाइफाइड वैक्सीन की। न्यू जनरेशन जो करंट टाइफाइड वैक्सीन जो इस्तेमाल की जाती है, इसमें live oral attenuated T Y twenty one A vaccine जो कि इंडिया में इस्तेमाल नहीं की जाती है। पेरेंट्रल वी आई पॉलीसेक्राइड वैक्सीन ये दो साल से कम उम्र के बच्चों में नहीं दी जाती है। इसको पहली बार जब भी दिया जाएगा टू इयर्स पर दिया जाता है और इसका रीवैक्सीनेशन हर तीन साल पर करना जरूरी होता है। वी आई पॉलीसेक्राइड जो कैप्सुलर वैक्सीन होता है, ये कॉन्जुगेट वैक्सीन होता है। इसको अगर ये वैक्सीन हम दे रहे हैं तो ये दो साल से कम उम्र के बच्चों में दिया जा सकता है। इसका single dose six to nine month पर दिया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं ये वैक्सीन के तीन तरीके हैं, जिसमें T Y twenty one A vaccine जो है इंडिया में नहीं दिया जाता है। कैचअप वैक्सीनेशन आमतौर पर जैसा कि हमने कहा कि टू इयर्स मिनिमम या कुछ मामलों में टू इयर्स से पहले भी ये दिया जा सकता है, लेकिन अगर नहीं दे पाए हैं तो कैचअप वैक्सीनेशन जो टाइफाइड का है टिल एटीन इयर्स तक दिया जा सकता है। फिर एचपीवी वैक्सीन के बारे में अभी हमने देखा, रिकॉम्बिनेशन के टेक्निक के द्वारा बनाया गया। बाईवैलेंट सिक्सटीन एटीन को केवल कवर करता था, क्वाड्रीवैलेंट सिक्सटीन एटीन के अलावा सिक्स और इलेवन को भी कवर करता था। इसमें क्वाड्रीवैलेंट अगर हम दे रहे हैं तो जीरो टू सिक्स मंथ पर देते हैं, बाईवैलेंट अगर देते हैं तो जीरो वन सिक्स मंथ पर देते हैं। और यह जो आमतौर पर देने की कंडीशन है यह दो एज ग्रुप में डिवाइडेड है और नाइन टू फोर्टीन ईयर्स की एज ग्रुप में दे रहे हैं तो नाइन से पहले उम्र में नहीं देते हैं, अधिकतम ट्वेंटी सिक्स ईयर तक देते हैं। तो नाइन ईयर से पहले नहीं देना है, नाइन टू फोर्टीन ईयर्स के बीच में दे रहे हैं, दो ही डोज पर्याप्त होते हैं। सिक्स मंथ अपार्ट, कम से कम पांच महीने का तो अंतर होना ही चाहिए, दो डोज कवर कर लीजिए। लेकिन अगर फिफ्टीन ईयर के बाद दे रहे हैं तो फिर तीन डोज देना पड़ता है। बाईवैलेंट अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो जीरो वन सिक्स और क्वाड्रीवैलेंट इस्तेमाल कर रहे हैं तो जीरो टू सिक्स मंथ। इसके बाद इतना सारा जो डिस्कशन हमने किया वो इन्फ्लुएंजा वैक्सीन के लिए किया। तो इसमें ट्राईवैलेंट इनएक्टिवेटेड इन्फ्लुएंजा वैक्सीन का इस्तेमाल करते हैं, मिनिमम सिक्स मंथ की एज पर दिया जा सकता है। शेड्यूल क्या होता है, सिक्स मंथ से नाइन ईयर तक दो ही दो डोज देते हैं एक महीने की डिफरेंस पर, और नाइन मंथ से ज्यादा उम्र का अगर कोई बेबी आता है तो मीन्स चाइल्ड आता है तो उसमें सिंगल डोज ही दिया जाता है। लैब पर्सनल और हेल्थ केयर वर्कर्स को इन्फ्लुएंजा वैक्सीन एनुअली दिया जाता है। इन्फ्लुएंजा वैक्सीन गुलन बैरी सिंड्रोम और सीवियर एग एलर्जी वाले मामलों के पेशेंट्स में नहीं देना चाहिए। एमएमआर येलो फीवर भी एग एलर्जी रखने वाले लोगों में नहीं देना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोगों ने एक जनरल कॉन्सेप्ट बनाने का प्रयास किया, इन्फ्लुएंजा वायरसेस, उसके रिलेटेड वैक्सीन्स और PEDIATRICS में कौन-कौन से वैक्सीन आईएपी रिकमेंडेशन के साथ हैं उनके बारे में हम लोगों ने स्टडी किया। नेक्स्ट लेवल पर हम बात करेंगे पैरा इन्फ्लुएंजा वायरसेस के बारे में, माफ करें पैरामिक्सो वायरसेस के बारे में, जिसमें मम्प्स, मिजल्स और रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरसेस के इन्फेक्शन के बारे में बात करेंगे।